Exercise 8.4 Question No.2 यह मैंने आप से खा था attempt करने के लिए ठीक है मैं इसको आपके सामने attempt करके दिखा रही हूँ ध्यान से देखिए सिर्फ कुछ भी note ने करने से देखिए क्योंकि जो आपको सीखना है वो यह सीखना है question को attempt कैसे किया जाता है मेरा एक fundamental तरीका है मैं attempt करने के लिए सोचते हूँ मुझे कितने formula याद है एक तो यह सोचते हूँ और दूसरी चीज़ हर चीज़ को na sin और cos में convert करने का सोचते हूँ उससे मेरा हमेशा निकल के आजाता है answer अभी आप देखेंगे कैसे मैं निकालूंगी और इस technique को देखिएगा तीन formula हैं जो मुझे याद है sin square theta plus cos square theta equal to 1 अगला formula मुझे याद है 1 plus tan square theta equal to sec square theta और अगला याद है 1 plus cot square theta equal to cosec square theta मुझे पता है जहाँ पर भी cosec theta लिखा होगा उसको मैं लिख सकती हूँ 1 upon sin theta अगर कहीं sec theta लिखा है तो उसको लिख सकते है 1 upon cos theta और अगर कहीं पर cot theta लिखा है तो इसको लिख सकते है 1 upon tan theta और अगर tan theta है तो इसको लिख सकते है sin theta upon cos theta ठीक इतनी बाते मैं हमेशा याद रहते हैं इसके बाद जितने भी manipulative questions होते हैं वो सब निकालाते हैं आज ध्यान से देखते हैं Question number 2 कह रहा है Write all other trigonometric ratios of angle A Angle A मतलब theta angle A जो आपको लिखना हो In terms of sec A ठीक, तो sec A को छोड़ करके Of course है न, sec A तो equal to sec A ही हो गया तो sec A को छोड़ के जितने भी हमारे पास trigonometric ratios हैं जैसे sin A हो गया फिर cos A हो गया फिर tan A हो गया फिर sin के बाद usually हम cos A को लिख लेते हैं, cos A sec A तो इसमें नहीं count होगा और cot A ठीक, इन सभी को ऐसे लिखना है कि मतलब जो दूसरा term हो sin A equal to क्या और उसमें जो terms हो क्या हो sec A के terms हो तो भाई अब सोचा जाए क्या कर सकते हैं तो जैसे मैंने देखा, लिखा है sin A इसको कैसे लिखें, कैसे लिखें हमें लिखना है sec वाले term पर तो मैं सोचूंगे, यह formula मेरे को पता है इसमें एगर मैं लिखू sin square theta equal to 1 minus cos square theta तो जो cos है ना, उसका sec के साथ देखू, यह relationship मिल जाता है तो यह convert हो जाएगा यह आपके दिमांग में लगा अतार बना रहेगा तो आप decision असानी से ले पाएंगे ठीक, तो मैं ऐसा ही लिख रहे हूं sin square A plus cos square A equal to 1 लिखेंगे because this is equal to this तो हम कह सकते हैं sin square A equal to 1 minus cos square A तो इसलिए लिख सकते हैं sin square A equal to 1 minus cos को क्या लिख सकते हैं 1 upon sec square A लिख लिए हमने, ठीक है दिखा आपको sin square A equal to अब इसको solve किया जाए यह बन गया sec square sec square A minus 1 1 into sec square A sec square A अब चूंकि sin square A तो नहीं बताना है sin A बताना इसलिए हम लिखेंगे sin A equal to under root sec square A minus 1 upon sec square A चूंकि sec square A आप चाहो तो इसको under root से बहार भी ने काल सकते हो तो लिख सकते हैं under root sec square A minus 1 upon sec A ठीक, लिख लिए हम तो यह हो गया पहला sin A को हमने लिख लिया अगला है यह लिख लो इसको first part की तरह कर लिया अगला हमारे पास क्या है cos A तो cos A तो बहुत इसी है 1 upon sec A simple ठीक ठीक, थर्ड देखो tan A को लिखना है sec के साथ देखो कुछ दिख रहा है tan और sec कहीं साथ में हो बस मिल गया तो की 1 plus tan square A equal to sec square A तो हम लिख सकते हैं tan square A equal to sec square A minus 1 इसके लिए फिर हो गया tan A equal to under root sec square A minus ठीक sin A कर लिया cos A कर लिया tan A कर लिया आप करने जा रहे है cos A cos A यहाँ देखने गए तो कुछ exactly नहीं समझ में आ रहा है लेकिन देखिए trick देखिए cos A is equal to what 1 upon sin A और sin A को निकाल चुके convert कर देगे समझ में आगया कॉसे के can be written as 1 upon sin A this can be written as 1 upon sin A की value यहाँ पर substitute किया जाए under root sec square A minus 1 upon sec A यह उपर multiply हो जाएगा this will become sec A upon under root sec square A minus 1 trick the last one is cot square A क्या किया जाएगा cot square A के लिए देखो इधर देखो इधर देखो कुछ दिखा relation दिख गया? किसको दिख गया? आपको दिख गया? आपको दिखा? तो क्या लिख सकते हैं? cot A equal to 1 upon tan A और tan A को तो हम पहले निकाल चुके हैं इधर देखो इधर देखा जाएगा इधर देखा जाएगा इधर इधर का मतला होता है कि आंसर में कोई नंबर आएगा ठीक sin square 63 degree plus sin square 27 degree upon cos square 17 degree process देखें क्या मैं सोचती हूं मैंने देखा 63 देखा 27 मुझे दिखाई पड़ गया दोनों का sum 90 है हाँ इसका मतलब 90 minus करके लिखना है सेम मैंने यहाँ पर देखा तो मैं लिख दूँगे इसको sin square 90 degree minus 27 degree plus sin square 27 degree इसको लिख सकते हैं cos square 90 degree minus 73 degree plus cos square 73 degree इसको लिखा जा सकता है उपर वाले को sin 90 minus theta के हिसा आप से cos समझ में आ रहा है sin 90 minus 27 degree का whole square लिखा हुआ है इसको लिख सकते हैं cos 90 degree cos square 27 degree plus sin square 27 degree upon cos square 73 degree sin square plus cos square cos square theta plus sin square theta equal to 1 sin square theta यह यह दोनों same to same है यह दोनों same to same है यह this is equal to ठीक अगला question देखते हैं sin 25 degree cos 65 degree plus cos 25 degree and sin 60 दिखा कुछ 65 ठीक लिख दिया इसको cos 90 minus 65 दिखाना नहीं भूलेंगे cos 65 degree plus cos 90 minus 65 लिखना पड़ेगा sin 65 degree इसको लिख सकते हैं अरे भाई आपनों बताओ भाई कि मैं ऐसे मत लिखी बताई है ठीक है 25 को पहले convert किया ना सिर्फ तो sin तो लगाना ही पड़ेगा sin 90 minus theta cos 65 degree into cos 65 degree plus sin 65 degree into sin 65 degree यह हो गया cos square 65 degree plus sin square 65 degree क्या value आगई ठीक करिये यह यह क्वेश्चन दो दो नंबर में आएंगे भले ऐसे है multiple choice क्वेश्चन पर दो दो नंबर में आने वाले क्वेश्चन से हैं सब पेपर टास करें तो एक नंबर में पूछा ही जाता है क्वेश्चन क्या हिए आप क्या क्याह क्या कर दो कर दो यह जो भी को समझ भाया नहीं है यह बहुत गल्ती प्रोन नो इस अरर प्रोन इस नो गल्ती हुई जाती है लोग कहीं से कुछ भी काट देते हैं पुकाटी रखे जानी कुछ जैसे मैंने किया वैसे ही करिएगा उसको मैंने यह मान दिया और यह मान दिया कर दो कर दो यहां लिखा ना आपको इसको साइड में लिखता है अब लिखता है इसमें लिखता है तो आप महीं लिखेंगे रच साइड कीटा प्यास कीटा बीए सब्सक्राइब अब लिखता है अब लिखता है तो अब लिखता है अब लिखता स्ब्सक्राइब यो बच्अलाइब अब लिखता है झाल यो यो व Nikki अब लिखता है 30 part को देखा थी 3rd part कहा है sec a plus tan a एक bracket में दूसरे bracket में 1 minus sign solve करने का एक तरीका इपिना sec a tan है इसको सबको sign Fast में करवाण करवाई it will be easy sec a को क्या लिख सकते है 1 upon cause tan a को क्या लिख सकते है sin a upon cause दूसरे ब्रैकेट में है 1-sin अगर इसमा ऐसे डर लगता हो तो इसको नीचे आपको बहुता बन करते लिए यह सुपच तो रहना चाहिए क्या चीज मुल्टिप्लिकेशन में और क्या चीज डिवरेशन में दोनों में नीचे हमारे पास रोमिनेटर सेम है उपर सीधे आड़ जाएगा यह बन जाएगा 1-sin ने एक प्रैकेट में उस्टरे में 1-sin ने कॉस ए और 1 मुल्टिप्लाइ होगे हो जाएगा किसी को यह डाउप तो नहीं यह कॉस ए कॉस से मुल्टिप्लाइगे बाग चॉस को रहेगा A plus B A प्रैकेट में 8 में A minus B A square minus B minus D square जाएगे होगे 1-sin square A upon cos A 1-sin square theta equal to cos square theta कि क्यों होगे होगे cos square A upon cos A This is equal to cos A into cos A upon cos A अगला देखते हैं 4-quot 4-quot है 1 plus tan square A upon 1 plus cos square A इसको देखते हैं उन्हें दोनों formula रादा रहे आपको रादा रहे 1 plus tan square A equal to what sex square A और 1 plus cos square A क्या होता है cos square A sex square A मतला 1 upon cos square A cos square A मतला 1 upon sin square A यार रहे कैसे multiply होगे है यारे होगे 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 उपर होगे sin square A रहे होगे cos square A sin upon cos A का whole square लिखा है लेखनी से क्या लिखा हो है 10 square A 10 square A अच्छाइ आप्शन यारे लिखा होगे question nr 5 को देखे एक साइड लो और दूसरे साइड तक पहुंच जाओ, ठीक, तो हमें प्रूफ करना है, लिखेंगे 2 प्रूफ that, TPT, कॉसेक थीटा माइनस कॉट थीटा, इसका होल स्क्वेर, this is equal to 1 माइनस कॉस थीटा अपॉन 1 प्लस कॉस थीटा, प्रूफ करते समय यह सब मिस नहीं करेंग ठीक है, फिर आप लिखेंगे taking LHS, मतलब हम लोग जो manipulation आप करने वाले हैं, कहां करने वाले, left hand side के content में, तो left hand side को as it is उतारा जाएगा, cos 1 थीटा माइनस कॉट थीटा का whole square, पंडा बहुत simple है, क्या पंडा है, convert into sine and cos, 1 upon sine थीटा, minus cot थीटा को क्या लिख सकते हैं, cos थीटा, upon sine थीटा, इसका whole square लगाना नहीं बूले, base हमारे पर denominator सेम है, तो सीधे उपर, minus हो जाएगा, 1 minus cos थीटा, whole square, upon sine square थीटा, ऐसा लिख सकते हैं, sine square थीटा को क्या लिख सकते हैं, 1 minus cos square थीटा, ठीक, तो कि sine square थीटा, plus cos square थीटा, equal to 1, यहाँ पे लिखेंगे, sin square theta plus cos square theta equal to 1 इसके लिए हम क्या कह सकते है sin square theta equal to 1 minus cos square theta 1 minus cos square theta को अगर ध्यान चे देखोगे तो लिखाए है ये a square minus b square के formula में ठीक तो इसको break करके लिख सकते हो 1 minus cos theta एक bracket में और दूसरे में 1 plus cos theta देखा ठीक है तो यहाँ पर लिख रहे है 1 minus cos theta का whole square upon 1 minus cos theta एक bracket में दूसरे में 1 plus cos theta 1 minus cos theta का whole square इसका मतलब क्या लिखा है this into the same thing 1 minus cos theta यहाँ पर 1 minus cos theta एक factor यह 1 minus cos theta cancel out this becomes 1 minus cos theta upon 1 plus cos theta this is equal to what RHS last we'll लिखेंगे hence fruit तिक तिक करें नोश करें फिफ्थ का second part देखते हैं cos theta upon 1 plus sin theta plus 1 plus sin theta upon cos theta इसको क्या प्रूव करना है this is equal to 2 sec a लिखेंगे to prove that इसके बाद लिखेंगे on टेकिंग लेफ्ट एंड साइड थीक देखो जबी भी हमारे पास इस तरीके से दो यह रहते हैं न हमारे तो इसको ब्रैकेट में डाल लीजे हमेशा तो गल्ती होने की संभावना अपने आप खतम हो जाएगी जबी भी मल्टिप्लिकेशन करेंगे ठीक मल्टिप्लिकेशन होगा ठीक चलो इसको भी डालना हो तो डाल लो मर्जी तुमारी को से अपन वन प्लस साइने प्लस वन प्लस साइने अपन को से ठीक क्रोस मल्टिप्लिकेशन करना पड़ेगा ठीक यह हो गया को से इंटू को से सीधा मल्टिप्लिकेशन कर दिया है को स्क्वेरे प्लस यह क मतलब 1 plus sine a का whole square ठीक है ना 1 plus sine a का whole square अपन cos a into 1 plus sine a इसको open कर रहा है क्या बना open करने पर cos square a as it is लिखा जाएगा इसको open किया जाए 1 plus sine square a plus 2 sine a ठीक a square 1 का square 1 b square sine square a 2ab 2 into 1 into sine a 2 sine a clear upon एक ब्रैकेट में cos a दूसरे में 1 plus sine a cos square a plus sine square a 1 वन होने के बाद ये 1 के साथ जोड़ गया 2 ठीक ये दोनों मिलके क्या बने 1 1 plus 1 क्या हो गया 2 so this is equal to देखो अगले-अगले step पे जाते ना तो ऐसे करके लगाते चले जाते इसका मतला this implies this इसको बोलता है implies that this implies this अगले step पे इसकी value क्या हो गई 2 plus 2 sine a upon cos a एक में राकेट के इंदर 1 plus sine देखो इसमें साथ 2 common ले सकता है उपर उपर 2 commonly अंदर बचा 1 plus sine a upon cos a 1 plus sine a multiplication में दोनों अटर इसके ले cancel out this is equal to 2 into 1 upon cos a 1 upon cos a को क्या लिख सकते है this is equal to 2 sec this is equal to rhs last भी लिखेंगे hence okay आज की क्लास के लिए लास्ट है यह फिफ्थ का थर्ड पर्ट tan theta upon 1 minus cod theta plus cod theta upon 1 minus tan theta this is equal to 1 plus sec theta into cos theta to prove that simple कितना भी cut-in question हो करना क्या है इसको sin theta cos theta में सबसे पहले convert कर लेना है ठीक है फिर easy हो जाएगा तो हम लिखेंगे on taking lhs ठीक and converting ठीक साथ साथ convert कर रहे हैं अगले step में तो 10 theta को क्या लिख सकते हैं sin theta upon cos theta upon 1 minus cod theta को क्या लिखेंगे cos theta upon sin theta बिल्कुल दियान से देखते रहे हैं यह calculation में mistake हो जाती हो और फिर वहां तक पहुंच नहीं पाते हैं कोड theta को बोलो cos theta upon sin theta 1 minus sin theta upon cos theta इसको लिख लो 1 upon 1 इसको लिख लो 1 upon 1 पहले इसको solve करेंगे यह वाला हिस्सा यह वाला हिस्सा ठीक देखो sin theta upon cos theta upon sin theta minus cos theta upon sin theta ब्रैकेट में लगाना इसको नहीं बूलेंगे नहीं तो mistake हो जाएगी उपर cos theta upon sin theta upon cos theta minus sin theta upon cos theta ब्रैकेट में डाल दिया यह दोनों multiply यह वाला multiply ठीक बीच बीच वाले multiply और उपर नीच वाले multiply ठीक multiply किया जाएगे तो क्या हो गया sin theta sin theta multiply हो के sin square theta upon cos theta bracket के अंदर sin theta minus cos theta इसको देखा जाए cos theta cos square theta upon sin theta इन ब्रैकेट के अंदर cos theta minus sin theta बाँ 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 अगले step में अब क्या किया जाए कोई hint आ रहे है हिंदू में देखो यहाँ पर sin theta minus cos theta लिखा है यहाँ पर cos theta minus sin theta लिखा है देखो मैं यहाँ पर solve करके दिखा रहे हैं cos theta minus sin theta इसको अगर लिख लिख लिखे हैं इसे minus 1 इसमें से कॉमल ले ले अंदर बचेगा sin theta minus cos theta यह बास समझ में आती है क्या किया समझ में आया ठीक तो बस यही वाला इसमें लगाना पड़ेगा थोड़ा सा इसको नीचे कर दिजेगा sin square theta upon cos theta bracket के अंदर sin theta minus cos theta ठीक अब यहाँ पर minus 1 पर लिखा है तो minus और यह यहाँ पर plus मिलके minus हो जाएंगे यहाँ से देखते जाएगा cos square theta upon यहाँ पर लिख सकते है sin theta और इस bracket के अंदर अब आ जाएगा sin theta minus cos theta यह वाला star point है यह समझ में आना ही चाहिए ठीक है इसलिए मैंने कहा कि आख basic वालों के लिए last question है minus cos theta bracket के अंदर बचा sin square theta upon cos theta minus cos square theta upon sin theta ठीक है अगला step देखो 1 upon sin theta minus cos theta multiply करो sin cube theta minus cos cube theta upon sin theta cos theta वाल a cube minus b cube का formula याद है a cube minus b cube का formula होता है a minus b एक bracket में दूसरे में a square plus b square plus a b not 3 a b ठीक है इस formula को यहाँ पर लगाएंगे इसलिए हम क्या कह सकते है sin cube minus cos cube यहाँ पैसे लिखेंगे sin cube theta minus cos cube theta this can be written as sin theta minus cos theta एक bracket में और दूसरे ब्रैकेट में sin square theta plus cos square theta plus sin theta cos theta ठीक समझ में आ रहा है this can be written as sin theta minus cos theta sin square theta plus cos square theta कितना हो गया 1 तो यह हो गया 1 plus sin theta cos theta अब यहाँ से जो value निकाली है उसको उठा के हम लोग यहाँ रखने वाले हैं चलो रखो 1 upon sin theta minus cos theta एक ब्रैकेट में इंटू sin theta minus cos theta अगले ब्रैकेट में 1 plus sin theta cos theta upon sin theta cos theta अज़ा हारी है sin theta minus cos theta यहाँ पर इस सब मल्टिप्लिकेशन में लिखें इसलिए कट जाएंगे कट गया ठीक इसको यहाँ पर आगे लेके चलते हैं इसको यहाँ पर आगे इसको हम लिख सकते हैं 1 चलो दो स्टेप में करते हैं 1 plus sin theta cos theta upon sin theta cos theta ठीक इसको separate करा जए तो इसको लिख सकते हैं 1 upon sin theta cos theta plus sin theta cos theta upon sin theta cos theta ठीक, यह cancel out, okay, हो गया 1, ठीक है, तो इसको लिख सकते हैं 1 plus 1 upon sin theta इसको भी break करके लिख सकते हैं 1 upon cos theta देखो, मिल गया, अपने को जो चाहिए था, 1 plus 1 upon cos theta को लिख सकते हैं sec theta, 1 upon sin theta को लिख सकते हैं this is equal to ठीक, चलिए, यह ठीक से रिकोड करके लिख सकते हैं, ठीक से रिकोड करके थोड़ी देर स्क्रीन, स्क्रीन ले लीजी बजय करके लिख सकते हैं